अचानक से तुर्की ने एफ़ थर्टी फाइव को रिजेक्ट क्यों कर दिया है? क्या भारत एफ़ थर्टी फाइव को खरीदेगा? जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ़ अचानक से चीन भारत को अपना भाई बताने लगा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है और जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान के दोस्त तुर्की ने अमेरिका के फाइटर जेट एफ़ थर्टी फाइव की घनघोर बेइज्जती कर दी है और उस फाइटर जेट के क्लब में जाने से इनकार कर दिया है, जिसे अमेरिका दुनिया का सबसे खतरनाक स्टील्थ फाइटर जेट बताता है। ऐसी रिपोर्ट है कि तुर्की अपने रूसी एस फोर हंड्रेड सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल डिफेंस सिस्टम को ही बनाए रखेगा और एफ़ थर्टी फाइव स्टील्थ लड़ाकू कार्यक्रम में शामिल होने के अमेरिकी प्रस्ताव को स्वीकार नहीं करेगा। तुर्की के विदेश मंत्री हकन फिदान ने 4 फरवरी को एस फोर हंड्रेड को अमेरिका फाइटर जेट पर प्राथमिकता देने का संकेत किया, जिसके बारे में अमेरिका के उप सचिव विक्टोरिया नूलैंड ने पिछले हफ़्ते एक इंटरव्यू में खुलासा किया था। अगर अंकारा को एफ़ थर्टी फाइव हासिल करना है तो उसे नया समझौता करने की ज़रूरत होगी। यानी अमेरिका चाहता है कि F thirty five fighter jet खरीदने के लिए तुर्की रूस के S four hundred missile defence system से बाहर आ जाए, लेकिन तुर्की ने ऐसा करने से मना कर दिया है। आपको बता दें, तुर्की को रूस से एस फोर हंड्रेड खरीदने की वजह से साल 2019-2020 में अमेरिका ने अपने एफ़ थर्टी फाइव कार्यक्रम से बाहर कर दिया था। इसके बाद अमेरिका ने countering of America's adversaries to sanctions act के, के तहत तुर्की की डिफेंस इंडस्ट्री पर प्रतिबंध लगा दिया था, जो अभी भी जारी है। यूरेशियन टाइम्स की एक रिपोर्ट में कहा गया कि कैसे अमेरिका ने दोनों देशों को हथियारों की बिक्री की मंजूरी देकर भूमध्य सागर में तुर्की ग्रीस की दुश्मनी को जबरदस्त तरीके से भुनाया है। अपनी वायुसेना को आधुनिक बनाने की तुर्की की लंबे समय से महसूस की जा रही आवश्यकता को पूरा करने के लिए अमेरिका ने पहले सुनिश्चित किया कि तुर्की की संसद स्वीडन की नाटो सदस्यता की पुष्टि करे। तुर्की की संसद ने स्वीडन को नाटो में शामिल करने की मंजूरी पिछले महीने ही दे दी। इसके बाद अमेरिका ने अपने मौजूदा एफ़ सिक्सटीन बेड़े के लिए अंकारा को F sixteen block seventy variant और आधुनिकीकरण किट की बिक्री को मंजूरी दे दी। लेकिन फिर उसने तुरंत कट्टर प्रतिद्वंदी ग्रीस को भी एफ़ थर्टी फाइव बेचने की घोषणा कर दी। अमेरिका ने ये जानते हुए भी ऐसा किया कि इससे भूमध्य सागर में सैन्य संतुलन ग्रीस की ओर झुक जाएगा। अमेरिका ने अनुमान लगाया कि तुर्की को एक हवाई मंच की आवश्यकता महसूस होगी और सिर्फ़ S four hundred missile defence system होना ही पर्याप्त नहीं होगा। और इसलिए अमेरिका ने कहा कि अगर तुर्की को एफ़ थर्टी फाइव फाइटर जेट चाहिए तो उसे रूस के साथ S four hundred missile defence system समझौते से बाहर आना होगा। लेकिन तुर्की की विदेश मंत्री फिदान ने संकेत दिया कि तुर्की ऐसा करने वाला नहीं है। दिलचस्प बात यह है कि जब तुर्की ने देखा कि अमेरिका ने ग्रीस को एफ़ थर्टी फाइव फाइटर जेट बेचने का ऑफ़र दे दिया है तो उसे पांचवी पीढ़ी के स्टील्थ लड़ाकू विमान के भविष्य के अधिग्रहण के जवाब में अपनी एफ़ थर्टी रखने की आवश्यकता को ही खत्म करने का फैसला किया है। आपको बता दें, चार तरह की रणनीति की तैयार की है। पहला S four hundred missile defence system से बाहर निकलने के बजाय अमेरिका के F thirty five fighter jet के प्रस्ताव को खारिज कर देना। दूसरा, अब तुर्की की कोशिश ग्रीस के साथ संबंधों को स्थिर करने और संघर्ष की संभावनाओं को कम करने की है ताकि किसी फाइटर जेट की जरूरत न हो। ब्लूमबर्ग के अनुसार पड़ोसी ग्रीस और तुर्की मैत्रीपूर्ण संबंध बनाने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन एक दूसरे की सैन्य क्षमताओं पर भी बारीकी नजर रख रहे हैं। तीसरा, तुर्की Eurofighter Typhoon jet generation four plus plus लड़ाकू विमान खरीदने की संभावना तलाश रहा है, जो अत्यधिक परिष्कृत है और जो एफ थर्टी फाइव से सिर्फ एक पायदान नीचे है। एस फोर हंड्रेड उसके एफ सिक्सटीन के स्वाधुनिक बेड़े नए F sixteen block seventy Eurofighter Typhoon का संयोजन है। वहीं तुर्की सुनिश्चित करना चाहता है कि ग्रीस तकनीकी रूप से उससे आगे न निकल जाए। ये विचार उस स्थिति में है जब तुर्की ये मान ले कि ग्रीस के साथ तनाव कम करने की उसकी सारी कोशिशें फेल हो गई हैं। चौथा, अंकारा अपने घरेलू रक्षा औद्योगिक आधार में अपनी पांचवी पीढ़ी के स्टील्थ फाइटर जेट कान के साथ महत्वपूर्ण प्रगति भी की है और सोच रहा है कि वो इसी को आगे बढ़ा दे। आपको बता दें, एफ थर्टी फाइव वही फाइटर जेट है जिसको लेकर भारत में भी कहा जाता है कि भारत इसे खरीद सकता है। ऐसी रिपोर्ट्स है कि भारत और अमेरिका में एफ थर्टी फाइव को लेकर बात हुई है। भारत इसलिए स्टील्थ फाइटर जेट खरीदना चाहता है क्योंकि चीन के पास दो तरह के स्टील्थ फाइटर जेट हैं। एक Sukhoi thirty one stealth fighter jet उसने पाकिस्तान को भी बेचने का फैसला लिया है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ अचानक से भारत भी अब 2025 तक ब्रह्मोस एनजी बनाने की तरफ दिशा में बढ़ रहा है। और आपको बता दें, ऐसा लगता है जैसे चाइना के अंदर भी इन सारी चीज़ों का असर पड़ना शुरू हो गया है। भारत हथियारों के क्षेत्र में बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रहा है। ब्रह्मोस एक्सपोर्ट के डायरेक्टर प्रवीण पाठक ने 8 फरवरी को समाप्त होने वाले वर्ल्ड डिफेंस शो में इसका खुलासा किया और कहा कि नए ब्रह्मोस एनजी रॉकेट की लॉन्च की तारीख 2025 के अंत या 2026 की शुरुआत में हो सकता है। पाठक ने कहा कि उन्हें 2025 के अंत से पहले फ्लाइट टेस्ट शुरू करने की योजना बनाई है। उन्होंने कहा कि बताई गई समय सीमा का अनुपालन न करने के लिए कोई पूर्व शर्त नहीं होगी। ये घोषणा तब हुई है जब भारत रूस जॉइंट वेंचर के पोर्टफोलियो में कथित तौर पर सात अरब अमेरिकी डॉलर के ऑर्डर थे और बाजार में संभावित ग्राहकों की तलाश कर रहा था। पाठक ने यह कहा है कि ब्रह्मोस के ऑर्डर का पोर्टफोलियो पहले से ही सात अमेरिकी डॉलर तक पहुंच चुका है, जिसमें भारत, भारतीय निर्यात और दोनों ऑर्डर शामिल है। भारत की सबसे विनाशक ब्रह्मोस मिसाइल का नाम है ब्रह्मोस एनजी।
भारत लगातार ब्रह्मोस मिसाइल की मारक क्षमता का विस्तार कर रहा है। एलएसी पर चीनी आक्रामकता को काउंटर करने के लिए भारत इसके सीक्रेट और कॉम्पैक्ट वेरिएंट को डेवलप करने के लिए भारी निवेश भी कर रहा है। और आपको बता दें, ब्रह्मोस एनजी को लेकर भारत बहुत ही ज़्यादा उत्सुक है, क्योंकि कहा जाता है कि ये एक स्टील्थ मिसाइल होगी और इसे पकड़ पाना आसान नहीं होगा। खैर, भारत काफी सारे क्षेत्रों में आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है और अब इसे देखते हुए चाइना के भी दो तरह के शब्द निकलकर आ रहे हैं। एक में चाइना भारत के लिए अच्छी अच्छी बातें कह रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ चाइना भारत को अपना दोस्त भी बताने लगा है। और सुनकर आपको एक बार को लगेगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो बिल्कुल ऐसा हुआ है। भारत और चीन में तनातनी की खबरें आम रहती है, लेकिन चीन के महावाणिज्य दूत कोंग सिन्हुआ ने भारत और चीन की प्राचीन सभ्यता और संस्कृति का हवाला देते हुए बड़ा बयान दिया है। राजदूत कोंग सिन्हुआ ने दोनों देशों के प्राचीन संबंधों का हवाला देते हुए कहा कि भारत चीन के बीच मजबूत आर्थिक सांस्कृतिक संबंध है। उन्होंने ये बात मुंबई में कहा। महावाणिज्य दूत कोंग सिन्हुआ ने कहा कि चीन और भारत के लोगों के बीच आर्थिक एवं सांस्कृतिक संबंध बहुत मजबूत हैं, कोई भी उन्हें अलग नहीं कर सकता है। कोंग ने शुक्रवार को मुंबई में चीन के नववर्ष समारोह और चीनी सांस्कृतिक कार्यक्रम के अवसर पर यह बात कही। उन्होंने कहा कि 2023 चीन और भारत दोनों के लिए उपलब्धियों भरा साल रहा है। उन्होंने कहा, हमारे लोगों के बीच व्यापक सहयोग से ये संभव हुआ है। उन्होंने कहा कि 2023 में चीन भारत व्यापार 136.2 अरब डॉलर से अधिक हो गया। उन्होंने कहा कि भारत में चीनी दूतावास और महावाणिज्य दूतावास ने पिछले साल 1.8 लाख लोगों से अधिक का वीजा जारी किया है। और ये सारी चीज़ें बताता है कि हम दोनों हर तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, हमें अलग कर पाना इतना आसान नहीं है और कोई हमें अलग नहीं कर पाएगा। खैर, अब इन्होंने कह दिया हो जो कुछ भी, पर आपको बता दें जिनपिंग बदलने वालों में से नहीं है। और यही माना जाता है कि जिनपिंग का जो रवैया है वो रवैया आने वाले बहुत सालों तक नहीं बदलेगा। और अगर जिनपिंग सत्ता में रहे तो भारत के साथ तनातनी भी होती ही रहेगी। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।